Hey guys, what's up and welcome back to Gravity Circle. Class eleven students, हम लोग states of matter पढ़ रहे हैं और states of matter के अंदर हम लोगों ने पिछले वीडियो के अंदर ये चीज़ पूरी तरीके से पता कर ली थी कि आइडियल गैस और रियल गैस के बीच में क्या डिफरेंस है, आइडियल गैस और रियल गैस क्यों एक दूसरे से डिफर करती है और आइडियल गैस रियलिटी में कुछ भी नहीं होती है और रियलिटी में जो गैस हमारे आसपास एग्जिस्ट करती है वो होती है रियल गैस। और हम लोगों ने रियल गैसेस के लिए हम लोगों ने रियल गैसेस के लिए क्या किया था, रियल गैसेस के लिए हम लोगों ने रियल गैस इक्वेशन बनाई थी, मतलब P V is equal to N R T को हम लोगों ने मॉडिफाई कर लिया था। हम लोगों ने सबसे पहले बात करी थी प्रेशर की, जिसमें मैंने सिखाया था कि जो प्रेशर होता है वो आइडियल गैस और kinetic molecular of kinetic molecular theory of gas ये कहती है कि गैसेस को कोई भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम नहीं करता। मतलब इस रूम में प्रेजेंट अगर कोई गैस है तो उन गैसेस के मॉलिक्यूल्स के बीच में किसी भी तरीके का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन नहीं है, इसलिए वो मॉलिक्यूल ऑफ गैस जिस पर कोई फोर्स ऑफ अट्रैक्शन नहीं है वो जब आकर इस कंटेनर की वॉल से टकराएगा तो अच्छा खासा प्रेशर क्रिएट करेगा। लेकिन हम लोगों ने रियलिटी में वेंडर वॉल ने हमें क्या सिखाया कि जब वो मॉलिक्यूल इस तरीके से मूव करता है और किसी कंटेनर के कॉर्नर पे आ जाता है तो पीछे से उसको एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगता है, मतलब दूसरे गैसेस के मॉलिक्यूल उसको पीछे की तरफ खींचते हैं। तो जब वो आता है और एक बैकवर्ड पुल उसको लगता है तो वो पूरी ताकत से इस तरीके से वॉल पर टकरा नहीं पाता और इसी वजह से जो एक्चुअल प्रेशर गैस का मॉलिक्यूल अप्लाई करता है वो रियल में जो आप आइडियल गैस में इमेजिन कर रहे हो उससे कम होता है। तो हमने उसको करेक्ट किया। Then second बात हम लोगों ने ये देखी कि जो रियलिटी में आप बोलते हो कि गैस के मॉलिक्यूल का वॉल्यूम इस रूम के या इस कंटेनर के वॉल्यूम के मुकाबले नेग्लिजिबल है, बट रियलिटी में ऐसा नहीं है। भले ही गैस का वॉल्यूम इस रूम के मुकाबले नेग्लिजिबल हो लेकिन वॉल्यूम तो है। मतलब याद करो मैंने बच्चे का एग्जाम्पल दिया था, एक बस पूरी खाली लेकिन एक छोटा बच्चा बैठा हुआ है तो उसने कुछ तो जगह ऑक्यूपाई करी है, मतलब बस हंड्रेड परसेंट खाली नहीं है, हो सकता है नाइन्टी नाइन परसेंट खाली हो। तो ठीक उसी तरह हम लोग बोलते हैं P V is equal to N R T में जो वॉल्यूम टर्म है वो हम बोलते हैं वॉल्यूम ऑफ the cylinder या volume of the container available. लेकिन रियलिटी में क्या होता है, आइडियल गैस बोलती है कि हंड्रेड परसेंट वॉल्यूम अवेलेबल, लेकिन रियलिटी में हंड्रेड परसेंट नहीं होता, हंड्रेड से थोड़ा कम होता है रियल गैसेस के केस में, क्योंकि रियल गैसेस का मॉलिक्यूल का वॉल्यूम कभी नेग्लिजिबल नहीं होता। तो ये दो चीज़ें हम लोगों ने करेक्ट की थी और आज हम लोग स्टार्ट करेंगे compressibility factor.
जिसको हम लोग डिफाइन करेंगे Z से, that is called as compressibility factor. तो गाइस compressibility factor अब हम लोग यहां से स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। तो compressibility factor क्या होता है पहले अपन इसको डिफाइन करते हैं। देखो बेटा, compressibility factor is the extent is the extent of deviation, it is the extent of deviation of real gas from ideal gas, real gas from ideal gas। मतलब आप लोगों को ये बताता है कि एक रियल गैस आइडियल गैस से कितने हद तक डिविएट करती है या दोनों के अंदर कितना डिफरेंस है, कितने हद तक एक रियल गैस का बिहेवियर आइडियल गैस से अलग होता है, ये बताता है आपका compressibility factor. तो what is compressibility factor? It is the extent of deviation of real gas from ideal gas. Real gas ideal gas से कितने हद तक डिविएट करती है, मतलब कितने हद तक अलग होती है बिहेवियर में, उसे बोला जाता है compressibility factor. Compressibility factor निकालने का जो फॉर्मूला होता है वो आप लोग सब जानते हैं, that is P V upon N R T. अगर आप ये फॉर्मूला यूज कर रहे हो तो it will tell you the compressibility factor. मैं भी आपको बिल्कुल डिटेल में इसको एक्सप्लेन करूंगा एक एक चीज को, लेकिन अभी हम लोग ये ध्यान रखेंगे कि what is compressibility factor. Z is equal to P V upon N R T. यानी Z compressibility factor निकालने के लिए आप लोगों के पास क्या क्या होना चाहिए, P V होना चाहिए और उसको आप किससे डिवाइड करोगे, N R T से। हम लोग सब जानते हैं R ideal gas constant है, T temperature है, N number of moles है, P pressure है एंड V volume है, ठीक है। अगर हम इसको ग्राफिकली प्लॉट करने की कोशिश करें तो आप देखो, मैं एक ग्राफ यहां पर प्लॉट कर रहा हूं, अलग अलग गैसेस के लिए हम लोग यहां पर बात करेंगे। यहां पर एक्चुअली प्रेशर बढ़ता जा रहा है, इस एक्सिस पर हम लोग क्या कर रहे हैं, प्रेशर इंक्रीज कर रहे हैं। तो यहां पर लेट से हंड्रेड ए टी एम का प्रेशर है, यहाँ पर टू हंड्रेड ए टी एम का प्रेशर है, या बार्स का बोल लो, यहाँ पर थ्री हंड्रेड हो गया, यहाँ पर फोर हंड्रेड हो गया, फाइव हंड्रेड हो गया, सिक्स हंड्रेड हो गया एंड सो ऑन। इस तरीके से यहाँ पर प्रेशर आप लोग क्या कर रहे हो, इस तरीके से आप लोग यहाँ पर प्रेशर जो है वो बढ़ाते जा रहे हैं, that is pressure bars, ठीक है ना। जो प्रेशर अपन कहीं में यूनिट लेकर चल रहे हैं, इसकी बार्स में लेकर चलते हैं। चलो, तो ये जो इसकी बार यूनिट हो गई प्रेशर की। इस एक्सिस पर हम लोग क्या लेंगे, इस एक्सिस पर हम लोग लेंगे Z। Z क्या है आपका, compressibility factor. देखो ये वाला एक पॉइंट मैं यहां पर लेकर चल रहा हूं, this point को मैं बिल्कुल यहां पर से पैरेलल बना रहा हूं क्योंकि यहां पर compressibility factor की वैल्यू एग्जैक्टली वन आएगी। इसके ऊपर हो सकती है वन पॉइंट टू, one point four, one point six, one point eight. इसके नीचे हो जाएगी zero point eight, zero point six, zero point four, zero point two और इस पॉइंट पर आकर ये जीरो। तो ये compressibility factor में आपको एक अंदाजा तो लग गया होगा कि जो Z है उसकी ये वैल्यू हो सकती है। अब एक बात समझो यहाँ पर, जो मैं सबसे पहला पॉइंट आपको समझाऊंगा कि जो हमारी आइडियल गैसेस होती हैं, फॉर आइडियल गैस आप सब जानते हो आइडियल गैस के लिए आप क्या फॉर्मूला यूज करते हो, आप बोलते हो P V is equal to N R T। मतलब जितनी वैल्यू P V की होगी उतनी ही वैल्यू N R T की होगी। फॉर एग्जाम्पल अगर एक रफ एग्जाम्पल लेकर चल रहे हैं, अगर इसकी वैल्यू हंड्रेड आ रही है तो इसकी वैल्यू भी हंड्रेड आएगी, मतलब P V is exactly equal to N R T. तो जब आप इसके लिए Z निकालोगे तो P V upon N R T क्योंकि बराबर है तो Z की वैल्यू हमेशा कितनी आनी चाहिए, वन। मतलब आइडियल गैस के लिए Z should always be equal to one. तो ये जो लाइन चली, जो आइडियल गैस की आप लोगों के लिए जो है लाइन चल रही होगी, this line Z की वैल्यू वन हमेशा रहेगी। तो ये जो लाइन आई ये आई किसके लिए, आइडियल गैस के लिए, आइडियल गैस के लिए। अच्छा एक बात हम लोग सब जानते हैं, कोई भी प्रेशर हो आइडियल गैस के अंदर क्या होता है, एट एनी प्रेशर, मतलब जब हम ऐसा बोले कि जब आप प्रेशर बढ़ाते हो, when pressure is increases volume decreases, मतलब यहां पर आइडियल गैस के अंदर प्रेशर और वॉल्यूम का रिलेशनशिप बिल्कुल इनवर्स होता है। यानी जैसे जैसे आप प्रेशर बढ़ाओगे वैसे वैसे वॉल्यूम कम होता जाएगा, जैसे जैसे प्रेशर बढ़ाओगे वैसे वैसे वॉल्यूम कम होता जाएगा। तो किसी भी प्रेशर पर, भले ही हंड्रेड ए टी एम हो या भले ही सिक्स हंड्रेड ए टी एम हो, प्रेशर बढ़ने की वजह से वॉल्यूम कम हो जाएगा और इस वजह से इसकी लाइन हमेशा सीधी सीधी चलेगी। हम लोग सब जानते हैं, हम लोगों ने आइडियल गैस के लिए ग्राफ भी पढ़ा है, pressure versus pressure volume curve. हम लोगों ने pressure versus pressure volume curve भी पढ़ा है, P into we curve. भले ही आप प्रेशर हंड्रेड कर लो, टू हंड्रेड कर लो, थ्री हंड्रेड कर लो, P V हमेशा लीनियर चलता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर प्रेशर और वॉल्यूम में कैसा रिलेशनशिप है, इनवर्स रिलेशनशिप है। मतलब अगर आपका पहले प्रेशर और वॉल्यूम, अगर पहले प्रेशर हंड्रेड था और वॉल्यूम फाइव था तो P V कितना रहेगा, फाइव हंड्रेड। जब आप सेकेंड टाइम प्रेशर बढ़ा दोगे, आपने मान लो प्रेशर टू फिफ्टी कर दिया, तो यहाँ पर वॉल्यूम डिक्रीज हो जाएगा टू, यानी P V अभी भी कितना रहेगा, हंड्रेड ही रहेगा। क्या ये बात आपको लोगों को समझ में आ रही है मेरे प्यारे बच्चों? कोई चीज़ की इसके अंदर प्रॉब्लम तो नहीं? अगर आपने यहाँ पर प्रेशर फाइव हंड्रेड कर दिया तो वॉल्यूम वन हो जाएगा, P V constant ही रहेगा। मतलब जैसे जैसे प्रेशर बढ़ाओगे बिल्कुल लीनियरली, बिल्कुल लीनियरली वॉल्यूम लगातार कम होता जाएगा और P V हमेशा कांस्टेंट रहेगा। तो P और V की वैल्यू तो यहाँ पर फाइव हंड्रेड ही है, मतलब आपके आइडियल गैस के अंदर ये जो पीवी की वैल्यू है ये हमेशा कितनी रहेगी, इस वाले केस में पाँच सौ। भले ही आप प्रेशर हंड्रेड रखो, दो सौ रखो, तीन सौ रखो, चार सौ रखो, पाँच सौ रखो, पीवी की वैल्यू हमेशा कितनी रहेगी, हंड्रेड फाइव हंड्रेड। और एनआरटी की वैल्यू भी कुछ पाँच सौ आएगी। तो जब दोनों को डिवाइड करोगे तो किसी भी प्रेशर के अंदर Z की वैल्यू कभी भी वन को क्रॉस नहीं करेगी, it will never cross one. तो ये आइडियल गैस वाला कंसेप्ट तो हमारे शायद समझ में आ गया होगा कि Z जो होगा आइडियल गैसेस के लिए हमेशा हमेशा कैसा रहेगा बच्चों, वन रहेगा। लेकिन जब अपन इसके अंदर रियल गैसेस की बात करते हैं तो रियल गैसेस में जब हम हाइड्रोजन की बात करते हैं तो हाइड्रोजन का प्रेशर बढ़ने के साथ साथ compressibility factor भी बढ़ता जाता है। जब प्रेशर लगभग ना के बराबर था तो compressibility factor वन जरूर था, लेकिन जैसे जैसे आपने प्रेशर बढ़ाया compressibility factor बढ़ना स्टार्ट हुआ। नाइट्रोजन का भी थोड़ी देर पैरेलल चलेगा और फिर एकदम से ऐसा बढ़ जाएगा। फिर अगर अपन बात करें ऑक्सीजन की तो ऑक्सीजन का पहले कम होगा फिर बढ़ जाएगा। फिर अगर अपन बात करें मीथेन की तो मीथेन का कम होगा, फिर ऐसा ऊपर आ जाएगा सी एच फोर। तो इस तरीके से जब आप रियल गैसेस के लिए देखोगे तो रियल गैसेस का जो compressibility factor है यानी Z, वो वन होता ही नहीं है। बहुत रेयर केसेस में ये आइडियल गैस बिहेवियर शो करता है, अदरवाइज या तो ये compressibility factor वन से कम होगा या तो ये compressibility factor वन से ज्यादा होगा। एंड देयरफॉर जो आपकी रियल गैसेज हैं उनका compressibility factor Z is equal to one कभी नहीं होता है। एंड देयरफॉर ये आपके आइडियल गैस से डिविएशन शो करती है। क्या ये बात समझ में आई? क्या ये ग्राफ आपको क्लियर हुआ? ये ग्राफ आप लोगों को ये बता रहा है कि ऑक्सीजन के लिए जब आप प्रेशर बढ़ाओगे तो पहले compressibility factor कम होगा, फिर जब आप प्रेशर बढ़ाओगे तो compressibility factor भी बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा। मीथेन के लिए भी जब आप प्रेशर बढ़ाओगे तो पहले compressibility factor बहुत कम हो जाएगा और फिर ये बढ़ना स्टार्ट हो जाएगा और फिर ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो अब ये ग्राफ क्या कहना चाह रहा है ये मैं आपको तीन एग्जाम्पल लेकर और अच्छे से समझाऊंगा, लेकिन क्या अभी आपको इतनी बेसिक बात समझ में आ गई है? तो प्लीज इसको नोट कर लो। मैं ये आइडियल गैस वाला पॉइंट यहां से रब करके अब हटाऊंगा, क्योंकि आप लोग सब इसको अगर लिख नहीं चुके हो तो एक बार लिख लेना। मैं यहां पर जरूर लिख देता हूं। चलो मैं कहां लिखूंगा, मैं यहां लिख देता हूं जगह बनाकर, आइडियल गैस के लिए, आइडियल गैसेस के लिए Z should always be equal to one. अब अपन यहां से सेकेंड केस डिस्कस करना स्टार्ट करेंगे। फटाफट इसको नोट करो बच्चों।
ठीक है बच्चों, तो ग्राफ बन गया। अब अपन ग्राफ को समझना शुरू करते हैं। मैंने पहला पॉइंट तो आपको समझा दिया कि ये जो सीधी लाइन आ रही है यानी z is equal to one, ये जो चल रहा है ये आइडियल गैस के लिए चल रहा है, क्योंकि कोई भी प्रेशर हो, प्रेशर अगर आप बढ़ाओगे तो वॉल्यूम लीनियरली कम होगा। इस वजह से आइडियल गैस के लिए पीवी की वैल्यू कभी चेंज नहीं होगी, और पीवी की वैल्यू चेंज नहीं होगी और एनआरटी तो है ही सेम, तो वो हमेशा आपको वन ही देगा। लेकिन कभी कभी आपको यह भी दिख सकता है कि Z की value approximately equal to one है, यानी ऑलमोस्ट इक्वल टू वन है, एग्जैक्टली नहीं बोलेंगे, ऑलमोस्ट इक्वल टू वन है। अब ये केस कब होगा? देखो ये केस कुछ यहां वाले पॉइंट पर आपको दिख रहा है, ये शुरुआती पॉइंट में, ये इतने इतने पॉइंट में, ये जब प्रेशर कुछ ज्यादा इंक्रीज नहीं होगा तो ये जितनी भी गैसेस हैं, कोई भी गैस हो, अगर प्रेशर बहुत ज्यादा कम है, जब प्रेशर कम है तो यहां पर आप लोगों को इन सब की value almost equal to one ही दिखेगी। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि बेटा जब प्रेशर कम होता है, मैं आपको यहां पर बताता हूं ये केस कब देखने को मिलेगा, when pressure is extremely low. जब आपका प्रेशर एक्सट्रीमली लो पॉइंट पर रहेगा तब आप लोगों को ये चीज देखने को मिलेगी। इसके पीछे कारण समझो, जब प्रेशर बहुत ज्यादा कम होता है तो गैसेस के मॉलिक्यूल्स के बीच में किसी भी तरीके का कोई भी फोर्स काम नहीं करता है। मेरी बात समझना, जब प्रेशर बहुत ही ज्यादा कम होगा तो इस रूम में या इस कंटेनर में जो भरी हुई गैसेस हैं उन गैसेस के बीच में किसी भी तरीके का कोई भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम नहीं करेगा। भाई कोई भी दो गैस के मॉलिक्यूल के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम कब करता था? जब आप प्रेशर बढ़ाते थे। जब आप प्रेशर बढ़ाते थे तो वो गैस के मॉलिक्यूल पास आते थे, और जब गैस के मॉलिक्यूल पास आ गए तब उनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन लगना शुरू हुआ। लेकिन यहां पर क्या हुआ? यहां पर गैसेस के बीच में कोई भी फोर्स ऑफ अट्रैक्शन नहीं है, नेग्लिजिबल है, क्योंकि प्रेशर हद से ज्यादा कम है, प्रेशर एक्सट्रीमली लो है यहां पर। तो अगर प्रेशर एक्सट्रीमली लो है तो गैस का वॉल्यूम बहुत ज्यादा हाई होगा, गैस का वॉल्यूम बहुत ज्यादा हाई होगा तो ये यहां पर लगभग आइडियल गैस जैसी सिचुएशन क्रिएट हो गई। इसी वजह से Z की value almost equal to one रहेगी, लेकिन वो सिर्फ कब रहेगी? जब प्रेशर एक्सट्रीमली लो होगा, मतलब कुछ इतने पोर्शन में, यानी यहां तक के पोर्शन में गैसेस की वैल्यू ऑलमोस्ट वन रहेगी। फिर थोड़ा आगे चलते हैं ग्राफ में, अब आप देख रहे हो कि Z की वैल्यू वन से बड़ी हो गई, तो वो कौन सा केस दिख रहा है, ये यहां से यहां से हाइड्रोजन में, यहां से आप देखो सबकी वैल्यू इस पॉइंट से वन से बड़ी हो गई। तो वो सिचुएशन कब क्रिएट होती है, जब compressibility factor का वैल्यू यानी Z का वैल्यू वन से ज्यादा हो जाता है। तो ये कंडीशन आप देखो कहां से आ रही है, आप देखो ये कंडीशन अगर अपन बात करें चलो मीथेन की, तो मीथेन की ये कंडीशन यहां से क्रिएट हो रही है। मतलब इतने प्रेशर के बाद यानी लगभग साढ़े चार सौ बार के प्रेशर के बाद मीथेन का compressibility factor बढ़ गया। मतलब जब आप ग्राफ में इधर से इधर आ रहे हो, आप बढ़ा क्या रहे हो, आप प्रेशर बढ़ा रहे हो। तो obviously when pressure is very high, when pressure is very high मतलब जब आप प्रेशर को बहुत ज्यादा बढ़ा देते हो, जब आप प्रेशर को बहुत ज्यादा बढ़ा देते हो तो compressibility factor भी Z जो है वो वन से बड़ा हो जाता है। इसका मतलब क्या है, इसको समझते ध्यान से। देखो, जब आप प्रेशर बढ़ाते हो तो हम लोग सब जानते हैं कि जब आप प्रेशर बढ़ाते हैं तो गैसेस के मॉलिक्यूल्स पास में आते हैं, पास में आते हैं, पास में आते हैं, पास में आते हैं। लेकिन मैंने यहां पर लिखा हुआ है प्रेशर बहुत ज्यादा हाई है, मतलब गैस के मॉलिक्यूल बहुत ज्यादा पास आ गए हैं, बहुत ज्यादा पास आ गए हैं, मतलब बिल्कुल चिपक गए हैं। अब इस वाली कंडीशन तक मैंने माना कि वॉल्यूम कम हो रहा है, डेफिनेटली मैंने माना कि जब आप प्रेशर बढ़ा रहे हो तो गैस के मॉलिक्यूल पास आ रहे हैं, मतलब गैस का वॉल्यूम कम हो रहा है। लेकिन प्रेशर बहुत ज़्यादा जब आप बढ़ा दोगे तो ये मॉलिक्यूल्स बिल्कुल चिपक जाएंगे, और अब इन मॉलिक्यूल्स के बीच में कौन सा फोर्स काम करेगा? Force of repulsion. जब ये मॉलिक्यूल बहुत ज़्यादा क्लोज आ जाएंगे हाई प्रेशर की वजह से, तो इनके बीच में अट्रैक्शन नहीं, चिपकने की वजह से मॉलिक्यूल्स के बीच में फोर्स ऑफ रिपल्शन काम करना चालू करेगा, और उल्टा ये मॉलिक्यूल अब पास आने की बजाय उल्टा एक दूसरे को रिपेल करके दूर जाने लगेंगे। तो हम लोग यहां पर एक बात ध्यान रखेंगे that when pressure is increased we know, हम जानते हैं that volume decreases, but upon exerting upon exerting high pressure, जब आप बहुत ज्यादा प्रेशर बढ़ाने लगोगे, force of repulsion starts working. यहां पर कौन सा फोर्स काम करने लगेगा? Force of repulsion will start working. यहां पर कौन सा फोर्स काम करने लगता है मेरे बच्चों? फोर्स ऑफ रिपल्शन काम करने लगेगा। And therefore Gases will move away from each other. एक दूसरे से ये गैसेस क्या करने लगेगी, एक दूसरे से दूर जाने लगेगी। एंड हेंस जब एंड हेंस जब वॉल्यूम I mean pressure बढ़ने लगेगा, गैसेस दूर जाने लगे तो वॉल्यूम भी क्या होने लगेगा, इंक्रीज होने लगेगा। समझो मेरी बात को, जब प्रेशर बढ़ा दोगे, प्रेशर बहुत ज्यादा हाई कर दोगे तो वॉल्यूम भी क्या होने लगेगा, बढ़ने लगेगा। तो अब इस वाले केस में प्रेशर भी बढ़ रहा है, वॉल्यूम भी बढ़ रहा है, तो देयरफॉर P into we यानी प्रेशर वॉल्यूम अपन डायरेक्ट लिखें, पीवी की वैल्यू भी तो बढ़ने लगेगी भाई, बढ़ने लगेगी कि नहीं पीवी की वैल्यू। फॉर एग्जाम्पल आपने पहले रखा pressure one, I mean pressure और वॉल्यूम, पहले आपने प्रेशर रखा यहाँ पर हंड्रेड, वॉल्यूम था यहाँ पर टेन, पीवी की वैल्यू हो गई यहाँ पर थाउजेंड। फिर आपने प्रेशर बढ़ाया टू हंड्रेड, तो वॉल्यूम हो गया चलो फाइव, तो प्रेशर वॉल्यूम अभी भी कितना रहा थाउजेंड। जब आपने प्रेशर करा थ्री हंड्रेड, तो यहां पर आपका शुरुआत में देखो पीवी थोड़ा कम हो रहा है इन गैसेस के लिए, तो अपन इसको थोड़ा कम करते हैं, टू हंड्रेड करा आपने प्रेशर, तो लेट से ये हो गया फोर, तो ये पीवी की वैल्यू हो गई एट हंड्रेड। तो जब आपने प्रेशर बढ़ाया तो ये देखो ये वैल्यूज कम हो रही है ना, ये वैल्यूज कम क्यों हुई? क्योंकि प्रेशर और वॉल्यूम यहां पर डायरेक्टली वेरी नहीं कर रहे हैं। जो आप लोगों ने आइडियल गैस में पढ़ा था कि प्रेशर जितना बढ़ाओगे वॉल्यूम उतना कम होगा और उसका पीवी हमेशा कांस्टेंट रहेगा। लेकिन मेरे प्यारे बच्चों रियल गैसेस के केस में ऐसा कभी नहीं होता। रियल गैसेस के केस में प्रेशर बढ़ाने पर वॉल्यूम कम जरूर होता है, लेकिन लीनियरली या डायरेक्ट रिलेशनशिप नहीं होता है। पहले टेन था, हंड्रेड था, तो ये थाउजेंड पीवी हो गया, लेकिन प्रेशर टू हंड्रेड डबल करने पर वॉल्यूम एकदम से कम हो गया और पीवी की वैल्यू बची आठ सौ। मतलब होनी थाउजेंड थी, अगर ये आइडियल गैस होती तो ये थाउजेंड रहती, ये फाइव हो जाता, लेकिन रियल गैसेस है और रियल गैस में प्रेशर बढ़ने पर वॉल्यूम कम होता है, बट यहां पर कोई डायरेक्ट रिलेशनशिप नहीं है, ये गैस टू गैस वेरी कर सकता है। प्रेशर आपने और बढ़ाया, ये और कम हो गया, देखो सिक्स हंड्रेड, देखो आप यहां पर और ये डाउनफॉल पर आ गया, बिल्कुल कम हो गया। लेकिन जब आप प्रेशर एकदम आपने फाइव हंड्रेड कर दिया, मतलब आपने प्रेशर एकदम से बढ़ा दिया, तो अब क्या हुआ बेटा, गैसेस के मॉलिक्यूल इतने हाई प्रेशर पर बहुत पास आ गए और अब ये एक दूसरे को रिपेल करने लगे। अब इनके बीच में आ गया है सॉलिड रिपल्शन, और रिपल्शन की वजह से वॉल्यूम कम होने की जगह थोड़ा सा बढ़ गया।
और बढ़ने की वजह से फाइव थ्री फिफ्टीन, एकदम से पीवी की वैल्यू बढ़ गई, यानी जो ओरिजिनल में जो शुरू में थी उससे पीवी की वैल्यू बढ़ गई। मतलब अब यहाँ पर आपका प्रेशर भी बढ़ा, वॉल्यूम भी बढ़ा और पीवी की वैल्यू भी बढ़ी। तो जब आप Z is equal to P V upon N R T में करोगे और जब पीवी की वैल्यू हाई हो जाएगी एनआरटी से, जब आपके पीवी की वैल्यू जब आपके पीवी की वैल्यू हाई हो जाएगी एनआरटी से, तो ऑब्वियसली जो Z की वैल्यू है वो वन से ज्यादा ही बड़ी आएगी। तो ये वाला केस यहां पर इसलिए काम करता है। क्या ये वाला पॉइंट अच्छे तरीके से समझ में आ रहा है मेरे प्यारे बच्चों को? इसी वजह से जब आइडियल गैस में हम देखते हैं कि कितना भी हाई प्रेशर कर लो, जितना प्रेशर बढ़ाओगे उतना वॉल्यूम कम होगा, तो पीवी में कभी कोई चेंज नहीं आएगा, तो वो एनआरटी के बराबर रहेगा। लेकिन रियल गैस में क्या हो रहा है, जब आपने प्रेशर बढ़ाया जब आपने प्रेशर बढ़ाया तो प्रेशर बढ़ने की वजह से वॉल्यूम कम हुआ, लेकिन लीनियरली कम नहीं हुआ। मतलब पहले प्रेशर हंड्रेड था, वॉल्यूम टेन था तो थाउजेंड, लेकिन प्रेशर टू हंड्रेड करने पर वॉल्यूम लीनियरली कम नहीं हुआ। वरना अगर ये हंड्रेड से टू हंड्रेड हुआ तो ये टेन से इसको फाइव होना था, ताकि फाइव टू ज़ा हंड्रेड यानी कि ये थाउजेंड बना रहे। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं हुआ, ये फाइव की जगह और कम हो गया फोर, तो ये एट हंड्रेड हो गया। तो अब पीवी की वैल्यू एनआरटी से थोड़ी कम हो गई, पीवी की वैल्यू एनआरटी से थोड़ी कम हो गई। अगर हम पीवी को यहाँ पर थाउजेंड मान रहे हैं और एनआरटी को भी थाउजेंड मान रहे हैं, तो शुरू में केस वन था, फिर ये एट हंड्रेड हो गई यहाँ पर पीवी की वैल्यू, एनआरटी तो अभी भी थाउजेंड है तो ये पॉइंट एट हो गया। फिर पीवी की वैल्यू सिक्स हंड्रेड हो गई, एनआरटी तो अभी भी थाउजेंड तो पॉइंट सिक्स हो गया। लेकिन यहाँ पर ये वैल्यू अचानक से बढ़ गई, तो ये जो वैल्यू है ये वन पॉइंट फाइव हो गई। तो आप देखो Z की वैल्यू अब किससे बड़ी हो गई, वन से बड़ी हो गई। तो Z की वैल्यू जब वन से बड़ी होती है तो ये केस कब देखने को मिलता है, जब प्रेशर बहुत ज्यादा हाई हो जाता है। मेरे प्यारे बच्चों, क्या ये बात समझ में आ रही है हम लोगों को? इसके अंदर कोई डाउट तो नहीं? पक्की बात? चलो थोड़ा सा मैं रब करूंगा इसको। अगर आप कंसंट्रेशन से देख रहे हो, पूरा मन लगाकर देख रहे हो, तो मुझे लगता है ये इतने अच्छे तरीके से क्लियर हो जाएगा आपको कि बस अब आपको एक बार एनसीईआरटी देखना है और फिर किसी भी तरीके की कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। चलो अब मैं एक काम करता हूँ, इसको मिटा देता हूँ। मैं यहाँ पर फोर्थ पॉइंट लिखता हूँ, Z की वैल्यू वन से छोटी कब होगी। ये आप इसी के अंदर समझ चुके हैं, आप खुद बताओ Z की वैल्यू वन से छोटी कब होगी। आप लोग खुद ही नहीं समझ गए हो कि Z की वैल्यू वन से कब होगी कम, सिखा चुका हूं। यहाँ देखो इस वाले पॉइंट में मैंने आपको बोला था कि जब प्रेशर आप बढ़ाना शुरू करोगे तब वॉल्यूम कम होना शुरू हो जाएगा, लेकिन रियल गैसेस में डायरेक्ट रिलेशनशिप नहीं होता। जब आप रियल गैस में जब आप लोग प्रेशर को बढ़ाते हो, डेफिनेटली नो डाउट वॉल्यूम कम होता है, but not directly, but not directly. जैसा मैं आपको यहां पर सिखा चुका हूं, मैं इसको भी रब करूंगा, I guess लिख लिया होगा, अगर नहीं लिखा बच्चों तो आप वीडियो थोड़ा सा पॉज करके बैक करके स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। तो जैसे आप यहां पर प्रेशर शुरू में लेट से आपने प्रेशर यहां पर थोड़ी देर पहले मैंने एग्जाम्पल लिया था हंड्रेड ले रखा है और वॉल्यूम ले रखा है टेन, तो पीवी की वैल्यू हो गई थाउजेंड। अब आपने प्रेशर करा टू हंड्रेड, अगर ये आइडियल गैस होती तो इसका वॉल्यूम एग्जैक्टली कम होकर हो जाता फाइव, और फाइव टू ज़ा टेन एंड जीरो जीरो, मतलब पीवी की वैल्यू होती सेम। अगर मैं प्रेशर बढ़ाता फोर हंड्रेड तो ये एग्जैक्टली कम होता टू पॉइंट फाइव एंड ये वैल्यू अभी भी रहती थाउजेंड। अगर मैं अब प्रेशर करता एट हंड्रेड तो ये हो जाता one point two five and it will stay still remain constant. मतलब पीवी की वैल्यू कभी कम नहीं होती। आप इसको दुगना कम करते बढ़ाते तो ये दुगना कम होता, आप इसको दुगना बढ़ाते ये दुगना कम होता, आप इसको टू टाइम्स बढ़ाते ये टू टाइम्स कम हो जाता। लेकिन रियलिटी में ऐसा कुछ भी नहीं है। रियलिटी में अगर आप इसको दुगना करोगे तो ये दुगना कम नहीं होगा, इनफैक्ट ये कुछ ऐसा हो जाएगा, ये हो जाएगा फोर पॉइंट फाइव। इसको होना चाहिए था फाइव, लेकिन ये और थोड़ा कम हो गया और अब आपको पीवी की वैल्यू मिली नाइन हंड्रेड। जब आप इसको फोर हंड्रेड करते तो ये कुछ हो जाएगा टू, तो वैल्यू हो जाएगी एट हंड्रेड। समझ रहे हो बात को मेरे प्यारे नन्हे मुन्ने बच्चों, क्लियर हो रही है? मतलब जैसे जैसे प्रेशर आप बढ़ा रहे हो नो डाउट वॉल्यूम कम हो रहा है, लेकिन पीवी की वैल्यू भी साथ साथ कम हो रही है। अगर आइडियल गैस होती तो पीवी की वैल्यू कभी चेंज नहीं होती, थाउजेंड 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 चलती। अब क्योंकि अपन बोलते हैं P V is equal to N R T रहता है, तो अगर शुरू में पीवी थाउजेंड था, एनआरटी भी थाउजेंड था, तो Z की वैल्यू थाउजेंड अपॉन थाउजेंड के हिसाब से वन हो गई, मतलब आइडियल गैस। लेकिन अगली बार आपका पीवी कम हो गया नाइन हंड्रेड हो गया, लेकिन एनआरटी तो अभी भी थाउजेंड है ना, एनआरटी पे थोड़ी कोई असर पड़ रहा है भाई। मोल्स कांस्टेंट रहेंगे, टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा, idealgasequation भी कांस्टेंट रहेगी। आप तो सिर्फ प्रेशर वॉल्यूम कम कर रहे हो। तो जैसे आपने प्रेशर वॉल्यूम के साथ खिलवाड़ करा, ये बचा nine hundred upon thousand point nine, फिर ये हो गया कम होकर एट हंड्रेड, ये तो अभी भी थाउजेंड है, तो ये वैल्यू हो गई एट हंड्रेड अपॉन थाउजेंड, तो ये अभी भी कितना हो गया पॉइंट एट। मतलब यहाँ पर प्रेशर बढ़ने पर वॉल्यूम कम होता है, not directly, इसीलिए Z की वैल्यू कम होती है। तो ये यहां से यहां तक, मतलब मीथेन की बात कर रहा हूं, यहां से यहां तक Z की वैल्यू कम हो रही है, मतलब Z की वैल्यू वन से कम है। लेकिन इस पॉइंट से इस पॉइंट तक क्योंकि प्रेशर आप देख रहे हो बहुत ही ज्यादा हाई हो गया है, प्रेशर इमेंसली हाई हो गया है, मॉलिक्यूल गैस के मीथेन के हद से ज्यादा क्लोज आ गए हैं, तो फोर्स ऑफ रिपल्शन लग गया और फोर्स ऑफ रिपल्शन की वजह से रिपल करने लगी गैस एक दूसरे को, तो वॉल्यूम कम होने की जगह वॉल्यूम भी बढ़ने लगा, इसलिए प्रेशर वॉल्यूम भी बढ़ने लगा, इसलिए वैल्यू Z की बड़ी हो गई। यहाँ पर प्रेशर बढ़ रहा है, वॉल्यूम कम हो रहा है, लेकिन डायरेक्ट रिलेशनशिप ना होने की वजह से प्रेशर वॉल्यूम भी कम हो रहा है, इसलिए इसकी वैल्यू भी यहाँ पर कम हो गई। तो गाइज ये था आपका compressibility factor with regarding pressure. Please इसको नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, देख लिया आप लोगों ने इसको अच्छे तरीके से। चलिए अब compressibility factor को समझने के बाद एक छोटी सी टर्म बॉयल्स टेम्परेचर भी मैं आपको सिखा देता हूं। और अगर आप लोगों को याद हो तो मैंने आप लोगों को बताया था कि एक कोई भी गैस एक कोई भी गैस आइडियल गैस जैसी बिहेव कर सकती है, दो कंडीशंस उसके पास होती है, पहली प्रेशर, दूसरी टेम्परेचर। तो अभी हम लोगों ने इतनी देर पूरा प्रेशर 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 चिल्लाया, लेकिन अब अपन थोड़ा सा टेम्परेचर को भी बात करेंगे और एक टर्म सीखेंगे बॉयल्स टेम्परेचर। हमको बॉयल्स ने एक टर्म दी जिसको हम बोलते हैं Boyle's temperature, denoted by T B. बेटा ये एक ऐसा टेम्परेचर होता है जिसपे रियल गैस आइडियल गैस जैसी बिहेव करती है। ये क्या होता है? It is the temperature, it is the temperature at which real gas behaves as ideal gas. Real gas behaves as ideal gas. इस टेम्परेचर को बोलते हैं बॉयल्स टेम्परेचर। इसका फॉर्मूला क्या होता है? T B is equal to A upon B R. अब आप सोचो कि मैंने ये फॉर्मूला जो लिखा है ये कहां से आया? क्या आप लोग ए को पहचानते हो? This is van der Waals constant, कल हम लोगों ने पढ़ा था, याद करो, वेंडरवॉल कांस्टेंट है ये प्रेशर के लिए। And what is B? It is again van der Waals constant for volume and R ideal gas equation. तो जब आप ये फॉर्मूला लगाओगे तो आपको किसी भी गैस के लिए टीबी की वैल्यू मिल जाएगी। ध्यान रखना, T B varies from gas to gas, gas to gas, मतलब अलग अलग गैसेस के लिए ये टीबी की वैल्यू बदलती रहती है, सेम नहीं होगी, हर गैस के लिए टीबी की वैल्यू अलग ही होगी। फॉर्मूला निकालने का बहुत बेस्ट तरीका है, आपको ए और बी की वैल्यू क्योंकि कांस्टेंट है दे रखी है, आर की वैल्यू हम लोग जानते हैं या तो एट पॉइंट थ्री वन लेकर चलनी है या zero point zero eight one लेकर चलनी है, डिपेंड्स कि वहाँ पर क्या कंडीशन है। अगर आप लोगों को आर की वैल्यू लेते नहीं आती है तो मैंने इसी प्लेलिस्ट में आर की वैल्यू निकालना भी सिखाई है बॉयल्स लॉ वगैरह पढ़ाते वक्त, तो एक बार आप वो वीडियो ज़रूर चेक कर लेना, आपको आर की वैल्यू कैसे निकालते हैं ये पता चल जाएगा। क्या बात समझ में आ रही है? अब टेम्परेचर क्या रोल प्ले करता है compressibility factor में? देखो, अगर Z की वैल्यू वन से बड़ी है, अगर Z की वैल्यू वन से बड़ी है मतलब compressibility factor यहाँ पर वन से बड़ा है, तो इसमें क्या क्या रोल था? हम लोगों ने देखा था कि प्रेशर इसमें क्या होना चाहिए, extremely high. Pressure extremely high होगा तो गैस के मॉलिक्यूल ज़्यादा क्लोज आने की वजह से रिपेल करेंगे और दूर चले जाएंगे। ये हो गई पहली बात। दूसरी बात, गैस के मॉलिक्यूल्स के पास होती है काइनेटिक एनर्जी। गैस के मॉलिक्यूल्स के पास क्या होती है? Kinetic energy. और काइनेटिक एनर्जी जितनी ज़्यादा होगी, गैस का मॉलिक्यूल उतना ज़्यादा एक दूसरे से दूर जाएगा, मतलब उतना ज़्यादा एक दूसरे को रिपेल करेगा। क्या ये बात आपको समझ में आ रही है? जितना ज़्यादा गैस के मॉलिक्यूल के पास टेम्परेचर होगा, जितना ज़्यादा गैस का मॉलिक्यूल गर्म होगा, उतनी ज़्यादा उसकी काइनेटिक एनर्जी होगी और उतना ज़्यादा वो मॉलिक्यूल एक दूसरे से दूर भागेगा। तो बॉयल्स टेम्परेचर मतलब when temperature is greater than Boyle's temperature, मतलब जब आपके एक आइडियल टेम्परेचर या बॉयल्स टेम्परेचर से ज़्यादा आपकी गैस का टेम्परेचर होगा, गैसेस क्या करने लग जाएगी? रिपल्शन। गैसेस के बीच में क्या होने लगेगा? रिपल्शन। गैसेस एक दूसरे को रिपेल करने लगेगी। क्यों? Because of increase in kinetic energy. Gases की काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाएगी, इसलिए गैसेस एक दूसरे को क्या करेंगी? रिपेल करेगी। और अगर रिपेल करेगी तो आप प्रेशर तो बढ़ा रहे हो, लेकिन काइनेटिक एनर्जी बढ़ने की वजह से गैस का वॉल्यूम भी बढ़ गया। देयरफॉर प्रेशर वॉल्यूम बढ़ना स्वाभाविक है, इसीलिए compressibility factor भी बढ़ जाएगा। सेकेंड, Z की वैल्यू वन से कम कब होगी? अब इसकी वैल्यू वन से कम होगी जब टेम्परेचर गैस का कम हो जाएगा। किसके मुकाबले? बॉयल्स टेम्परेचर के मुकाबले। इससे क्या होगा, जब गैसेस का टेम्परेचर कम होगा तो उसकी काइनेटिक एनर्जी कम होगी, तो गैसेस धीरे धीरे मूव करेगी, धीरे धीरे मूव करेगी, मतलब एक दूसरे से धीरे धीरे दूर जाएगी।
धीरे धीरे दूर जाएगी, तो एक दूसरे के ज़्यादा क्लोज है। अभी काइनेटिक एनर्जी कम होने के से गैसेस स्लो डाउन हो गई, स्लो डाउन होने की वजह से गैसेस के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम करने लगा, क्योंकि गैसेस अगर फास्ट मूव करती तो भाग जाती, लेकिन अब ऐसी ऐसी चल रही, मरी मरी, ये धीरे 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 चल रही है, ऐसे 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 ऐसे, तो इनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काम करने लग जाएगा। तो यहाँ पर कौन सा फोर्स काम करेगा गैसेस के बीच में? अट्रैक्शन। क्यों काम करेगा? Because of decrease in kinetic energy. Temperature कम कर दिया, काइनेटिक एनर्जी कम कर दी, तो इवन दो आप प्रेशर बढ़ा रहे हो लेकिन वॉल्यूम बहुत ज़्यादा कम हो रहा है, और इसी वजह से अल्टीमेटली प्रेशर वॉल्यूम भी कम हो जाएगा, तो Z की वैल्यू भी कम हो जाएगी। तो यहाँ पर यह बात प्रूव होती है कि किसी भी गैस का आइडियल गैस जैसा बिहेव करना या आइडियल गैस से डिविएशन शो करना दो चीज़ों पर डिपेंड करता है, पहला प्रेशर, दूसरा टेम्परेचर। क्या ये बात समझ में आ रही है बात हम लोगों को? तो प्लीज़ इसको नोट कर लीजिए। यहाँ पर हमारा ये वीडियो ख़त्म होता है, बची हुई बातें अगली वीडियो में करेंगे। एंड पिछले वीडियो में जो दो तीन बच्चे कुछ ज़्यादा ही नेगेटिव कमेंट्स कर रहे थे, या वो पता नहीं, मुझे तो लगता है कोई एक ही बच्चा था जो तीन आईडी आईडी से कर रहा था, या क्या पता बच्चा था भी नहीं, तो ठीक है भाई, आप हेटर हो, आप रहो ऐसे, लेकिन जो मेरे स्टूडेंट्स ने तुम लोगों को जवाब दिया है, जो दी है तुमको अच्छी अच्छी गालियाँ, वो डिज़र्व करते हैं ये हेटर्स। बट स्टूडेंट्स अपने को ऐसा नहीं करना है, ये लोग नेगेटिविटी फैला रहे हैं, फैलाने दो। आप लोग किसी को गंदा बोल के अपना माइंड, अपने अंदर गंदगी मत लेकर आओ, उनको गालियाँ मत दो। वैसे ही बेचारे एक बीमारी के शिकार हैं, ऑलरेडी बेचारे बीमार हैं, तो अपन उनको क्यों गालियाँ देकर और उनकी बीमारी को बढ़ाएं। तो let them do what they want, हम लोग वही करेंगे जो हमें करना है, हम लोग पढ़ेंगे। And that's all for today, bye bye.